हेलो बच्चों, क्लास फिफ्थ, ये आपका Hindi-Grammer है। अभी तक आपका हिंदी आप फर्स्ट जो पढ़ रहे थे, अब Hindi-Grammer आपका है। इसमें आप देखिए ग्रामर का आपका पहला लेसन है। इसमें देखिए आपका क्या है, भागा व्याकरण प्रचंड पार्ट एक ग्रामर। भा आपका पहला लेसन क्या है, भाषा तथा व्याकरण, लैंग्वेज एंड ग्रामर। भाषा शब्द संस्कृत भाषा की भाष शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है बोलना या प्रकट करना, अर्थात बोल अर्थात जो बोली जाती है वह भाषा है। यानी कि भाषा शब्द जो है वो संस्कृत भाषा के भाष शब्द से बना है और ये हमारे बोलने या अपने मन की बात को प्रकट करने के तरीके को जो है बोली या भाषा कहते हैं। परिभाषा भाषा वह साधन है जिसके माध्यम द्वारा हम अपने विचारों को एक दूसरे के सामने प्रकट करते हैं तथा दूसरे के विचारों को समझते हैं। भाषा के रूप, दूसरी हेडिंग आपकी है भाषा के रूप। भाषा के दो रूप होते हैं, पहला मौखिक, दूसरा लिखित। पहला मौखिक जो हम बोलकर एक दूसरे को सुनाते हैं और दूसरा जो हम दूसरे की भाषा को सुनकर समझते हैं उसे जो है मौखिक भाषा कहते हैं। जब हम बोलकर अपने मन की बात दूसरों तक पहुंचाते हैं तो वह भाषा लिखित मौखिक रूप कहलाता है। यह भाषा का मूल रूप होता है। हम सबसे पहले भाषा के मौखिक रूप को ही सीखते हैं, जिसे सीखने के लिए बच्चे को कोई विशेष प्रयास नहीं करना पड़ता है। इसे बच्चा अपने परिवार तथा आसपास के वातावरण से सुनकर और बोलकर सीखता है। मौखिक भाषा जो है, देखिए इसे हम जो है बच्चा, छोटा सा बच्चा आप देखते हो ना, उसको पहले बोलना सिखाया जाता है, उसे हम अपने घर परिवार में ही सीख जाते हैं। धीरे धीरे उसको जिस तरह बच्चे को सिखाया जाता है वैसे हम आप भी सीखते हैं और धीरे धीरे उसकी पकड़ हम जब बड़े होते हैं, जैसे हमारा दिमाग बड़ा होता है वैसे हमारी पकड़ उस पर बन जाती है। इस भाषा को हम मौखिक भाषा कहते हैं। दूसरा लिखित, जब हम लिख कर अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं तो वह भाषा का लिखित रूप कहलाता है। इसे साधारणतः बच्चा विद्यालय में सीखता है। इसे सीखने के लिए बच्चे को विशेष प्रयास करने पड़ते हैं। लिखित भाषा देखिए क्या है, भाषा वही है, तरीका वही है, पर इसे हम लिख कर करते हैं। तो लिख कर हम दूसरों तक पहुंचाते हैं। इसे बच्चा तुरंत तो सीखता नहीं है, इसको सीखने के लिए हमें स्कूल में आना पड़ता है। स्कूल में हमें सिखाया जाता है, क्लास वाइज सीखते हैं हम और समझते हैं हम। इसके लिए आपको भी मेहनत करना पड़ता है और स्कूल को भी मेहनत करना पड़ता है। दूसरा है बोली। भाषा के मौखिक रूप को बोली कहते हैं। सीमित क्षेत्रों में बोली जाने वाली भाषा बोली कहलाती है, जैसे मैथिली, राजस्थानी, बुंदेलखंडी। इनके प्रयोग केवल बोलचाल तक सीमित होता है। इसमें साधारणतः साहित्य रचना नहीं की जाती। इन भाषाओं से साहित्य रचना यानी कि कविता, गद्य, पद्य कुछ भी इससे नहीं बनता। ये सिर्फ आम बोलचाल की भाषा के लिए प्रयोग किया जाता है।
बोडो, डोगरी, मैथिली और कोंकणी, ये चार बोलियाँ हैं जिन्हें भाषा के रूप में मान्यता मिल गई है। कौन सी? बोडो, डोगरी, मैथिली और कोंकणी, इन भाषाओं को भाषा का मान्यता मिल चुका है। इस समय भारत में बाईस भाषाएँ प्रचलित हैं। ये हैं आसामिया, उर्दू, तेलुगु, तमिल, सिंधी, संथाली, संस्कृति, पंजाबी, उड़िया, नेपाली, मराठी, मणिपुर, पुरी, मणिपुरी, मलयालम, मैथिली, कोंकणी, कश्मीरी, कन्नड़, हिंदी, गुजराती, डोगरी, बोडो और बंगला। ये भाषाएँ जो है प्रचलित भाषाएँ हैं। ये जहाँ का समाज है वहाँ उस तरह, जहाँ का क्षेत्र है, जहाँ की जगह है, वहाँ की भाषा। जैसे आसाम में आसमी, आसमिया, उर्दू हर जगह बोली जाती है। तेलुगु, तमिल तमिलनाडु में, सिंधी सिंध प्रदेश में, संथाली, संस्कृति, पंजाबी, उड़िया, नेपाली नेपाल, मराठी महाराष्ट्र में, मणिपुर में मणिपुरी, मलयालम, मैथिली, कोंकणी कश्मीर में कश्मीरी, कन्नड़, हिंदी उत्तर प्रदेश, गुजरात में गुजराती आदि ऐसे क्षेत्रों में ये सब भाषाएँ हमारी जो है बोली जाती हैं। अब ये हमारा जो है पार्ट वीडियो वन का था। अब वीडियो हमारा यहाँ पे पूरा होता है। हम अगले वीडियो में आपको जो है बाकी के हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है इसके बारे में बताएंगे। धन्यवाद।